आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
ये हमारे पास दो स्टेटमेंट गिवन है, एक तो असर्शन, एक रीजन। दो स्टेटमेंट है ए और आर। इसमें से हमें सबसे पहले बताना है ए सही है या आर सही है। उसके बाद हमें बताना है अगर दो दोनों सही है तो हमें बताना है आर ए की करेक्ट एक्सप्लेनेशन है कि नहीं है। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं स्टेटमेंट ए को। ए स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, when the magnetic flux through a loop is maximum that induced EMF is maximum। किसी में फ्लक्स मैक्सिमम है तो उसमें EMF induce is maximum होगा। ठीक है, ये पूछ रहा है EMF induce is maximum, तो ये चीज़ होगी कि नहीं होगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं EMF का फॉर्मूला। EMF का फॉर्मूला है फैराडे लॉ तो बताइए, change in flux upon change in time. ठीक है, मतलब टाइम के साथ फ्लक्स कैसे चेंज हो रहा है, और इसमें बोल रहा है फ्लक्स है मैक्सिमम, फ्लक्स है मैक्सिमम, मैक्सिमम मतलब कोई चेंज नहीं हो रहा। ठीक है, मैक्सिमम मतलब कांस्टेंट है, तो EMF इंड्यूस होगा जीरो। तो इसमें बोल रखा है EMF induce is maximum, तो ये स्टेटमेंट हो गई गलत। अब हमें चेक करना है आर। ठीक है, आर में दे रखा है फ्लक्स है मिनिमम, मतलब फ्लक्स फिर से कांस्टेंट आ गया, मतलब rate of change is equal to zero आ गया। तो हमारे पास EMF क्या आ जाएगा, EMF फिर से आ जाएगा जीरो, क्योंकि फ्लक्स चेंज नहीं हो रहा, no change in flux in phi, phi का होता है फ्लक्स का फॉर्मूला। ठीक है, तो इसमें भी EMF जीरो आ जाएगा। और ऑप्शन में क्या है, EMF is induce EMF is minimum, ये स्टेटमेंट भी गलत हो गई, ए और आर दोनों स्टेटमेंट गलत हो गई। इसका मतलब कौन सा ऑप्शन सही है, इसमें से है ऑप्शन फोर, ऑप्शन फोर सही है, दोनों के दोनों ए और आर स्टेटमेंट गलत है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।